Hello friends, welcome to Trendy Orion. Happy new year 2021। लेकिन मेरे लिए ये साल उतना हैप्पी नहीं है, because आप सबको पता है हम सारे एस एस आरियंस सुशांत के जस्टिस के लिए बहुत ज़्यादा लड़ रहे हैं। अभी तक सीबीआई ने उस तरह से कोई अपडेट नहीं दिया। हाँ, सीबीआई की तरफ से एक लेटर आया है, ये हम सबको पता है, लेकिन जो जैसा आना चाहिए था वैसा तो कुछ भी अपडेट उस तरीके से नहीं आया। अभी भी हमको नहीं पता सीबीआई 302 लगाने वाली है या नहीं, वो हम देखेंगे आगे। लेकिन आ, मैंने सोचा चलो एक काम करते हैं, हम जो है ना सारे एस एस आरियंस मिलके सुशांत को एक साथ हैप्पी न्यू ईयर बता बोल सकते हैं ना। तो आ, मेरे पास ना मतलब मैंने देखा सोशल मीडिया में बहुत सारे एस एस आरियंस बहुत तरीके से सुशांत को हैप्पी न्यू ईयर विश किया, तो मैंने सोचा चलो हम सब मिलके वो देख लेते हैं कि किसने कैसे किया। जो मुझे कुछ अच्छा लगा ना मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे मुझे ये बड़ा अच्छा लगा, किसी फ़ैन ने ही ये किया है, फिर उन्होंने ऐसे ही दिखाया है। और आखिर में मैं दिखाऊंगी वो बहुत अच्छे से सुशांत को ना हैप्पी न्यू ईयर विश किया है। उससे पहले हम ऐसा करते हैं कि सुशांत हम सबको हैप्पी न्यू ईयर बोला है ना, वो सुन ले, वो हम हम सबको विश किया है, वो हैप्पी न्यू ईयर देखते हैं। ये 2018 में उसने किया था ना, हम सबको हैप्पी न्यू ईयर बोला था, देखो 2018 में। और आखिर में एक स्पेशल पोस्ट मैं आपको दिखाऊंगी, वो मुझे बहुत अच्छा लगा। पहले सुशांत हमको हैप्पी न्यू ईयर बोल रहे हैं, वो सुन लेते हैं।
Happy New Year.
और ये पोस्ट मुझे सबसे अच्छा लगा, ये मुझे Twitter से मिला, कोई प्रिया है, वो भी हमारे जैसी एक एस एस आर्यन है, तो उन्होंने लिखा है happy new year 2021 in Sushant style. तो स्टाइल मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। आप देखो उन्होंने एक आ, मतलब देखिए कैसे वो मैथ्स की तरह उसको सॉल्व करके दिखाया है। ये प्योर ट्रिगोनोमेट्री है और मैं ट्रिगोनोमेट्री सीखा था लेकिन मैं उतनी अच्छी नहीं हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा समझ नहीं आया। अगर आप लोगों को बिल्कुल आप सुशांत जैसे इंटेलिजेंट हो या उससे थोड़ा कम हो लेकिन मुझसे ज़्यादा इंटेलिजेंट हो, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर समझा दीजिएगा कि कैसे ये हैप्पी न्यू ईयर ब्रेक होके होके आ रहा है, ये पूरा स्टेज जो है कैसे बना, प्लीज़ मुझे समझा देना। लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा, मैंने सोचा कि आप सबके साथ शेयर कर लूँ। और फ्रेंड्स आप लोग ना मुझे Instagram में फॉलो कर सकते हो, वहाँ आप मुझे डीएम करो। मैं मैंने मैं प्लान कर रही हूँ कि हम बहुत जल्दी ना लाइव आएंगे। कि मैं देख रही हूँ दिन ब दिन हमारा मुहिम जो है थोड़ा वीक पड़ रहा है, क्योंकि जो पहले सो कॉल्ड फ्रंट लाइनर्स थे, मैं तो उन्हें फ्रंट लाइनर नहीं मानती हूँ, लेकिन फिर भी वो सामने आके लड़ रहे थे और हम लोग पीछे थे, वो आपस में ही उलझे गए हैं, वो उलझ गए हैं, वो आपस में बिज़ी हो गए हैं एक दूसरे से झगड़ा करने में और बहुत ही कम यूट्यूबर रह गए हैं या सोशल मीडिया बहुत कम लोग रह गए हैं। एक्चुअली रेगुलरली मतलब ये सुशांत के ऊपर बात कर रहे हैं क्योंकि हमको पता है जो नेशनल मीडिया है अर्नब नहीं बोल सकता और अर्नब का चैनल भी नहीं दिखा सकता अभी इस टाइप का केस, क्योंकि वो खुद उलझा हुआ है बहुत सारे केस में और उसके सारे एम्प्लॉयज़ उलझे हुए हैं। अब ये हमारा काम है कि हम पीछे ना रखे, हम भी आगे आ जाए। तो मैं आप सबको इनवाइट करती हूँ कि ये सबका चैनल है, आप लोग प्लीज़ एक साथ आए और हम लोग इस मुहिम को ज़िंदा रखें। और इसके लिए मैं चाहती हूँ जो लोग भी इंटरेस्टेड हो, जिनके पास जो भी सबूत है, आप सारे Instagram में मुझे डीएम कर सकते हो कि आप इंटरेस्टेड हो लाइव आने में, ताकि हम सब एक साथ लाइव आ सके और ये बात कर पाए। रेगुलरली हम सुशांत के ऊपर बात कर पाए, कुछ ना कुछ उसके उसके बहुत, वो बहुत इंटेलिजेंट था, उसका बहुत सारा गुण था, हम वही बात कर लेना वो बहुत है, है ना। और ये मैं चाहती हूँ प्लीज़ आप आए। और Twitter में भी आप, आप मुझे फॉलो कर सकते हो, मैं Twitter में बहुत ज़्यादा एक्टिव हूँ और मेरा Instagram का लिंक और Twitter का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप लोग प्लीज़ वहाँ जाके देख लेना। और ज़रूर मुझे Instagram में डीएम करके बताइएगा कौन लोग इंटरेस्टेड है। और फ्रेंड्स ये भी ज़रूर मुझे बताओ, मुझे भी जानने का बहुत मन है, जो लोग अभी तक इंस्टा में मैंने नहीं देखा है या Twitter पे नहीं देखा है कि आप सबने सुशांत को कैसे न्यू ईयर विश किया या आप सबने न्यू ईयर इस बार कैसे मनाया। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना ताकि मुझे भी पता चले आप लोग क्या कर रहे हो, सुशांत के लिए क्या कर रहे हो, खुद न्यू ईयर कैसे मनाया इस बार। अच्छा, ये ध्यान रखना कि इस मुहिम को कंटिन्यू रखना है, फिर से नए जोश के साथ, जैसे हमारा जो शुरू में था उस जोश के साथ इस मुहिम को कंटिन्यू कर पाए, क्योंकि अभी बहुत कम हो गया यूट्यूबर्स और Twitter में भी सारे सोशल मीडिया में लोग बहुत कम पड़ रहे हैं जो सुशांत के बारे में बात कर रहे हैं, और हमको कंटिन्यू करना है जब तक सुशांत को जस्टिस ना मिल जाए, इसलिए सबको एक साथ रहना है। Thank you friends.